जो लोगों की स्वतंत्रता यानी कि लिबर्टी की बात करता है उसको उदारवादी कहा जाता है। जो लोगों के बीच में इक्वालिटी यानी कि समानता की बात करता है उसको समतावादी कहा जाता है। साथ ही दोस्त जो पुरानी परंपराओं की बात करता है उसको कंजर्वेटिज्म यानी कि रूढ़िवादी कहा जाता है। और जो महिलाओं और पुरुषों में समानता की बात करता है उसको नारीवादी यानी कि फेमिनिज्म कहा जाता है। आज के दोस्तों वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं भैया political science honours semester six है हमारा और Mary Wollstonecraft. दोस्त ये जो थिंकर है ये एक फेमिनिस्ट थिंकर है। इन्होंने अपने व्यूज़ दिए हैं एजुकेशन पे और वुमेन्स की लिबर्टी पे और पैट्रियार्कल सिस्टम पे यानी कि पितरात्मक सत्ता पे। साथ ही दोस्तों इन्हें रूसो की क्रिटिसिज्म करी है और आज की इस वीडियो हम ये भी जानेंगे कि इन्होंने अपने विचार क्या दिए फेमिनिज्म के ऊपर। चलिए दोस्तों आज के इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आपने मेरी दोस्त इससे पहले जो हमारी दो यूनिट आ चुकी है, फर्स्ट दोस्तों मॉडर्निटी वाली एंड सेकंड रूसो की general will, social contract, state of nature वाली कंसेप्ट मैंने आपको पूरा समझा दिया। अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आप उन वीडियो को देख लीजिए। साथ ही दोस्त इन वीडियोस जो मैं आपको दे रहा होता हूँ टॉपिक उनके भी notes plus modern political philosophy का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये। और दोस्त इसके मेरे मार्केट में नोट्स भी आ चुके हैं तो आप उन नोट्स को ले सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। जस्ट दोस्त उसी नोट्स में से आपके सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आने वाले हैं, क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में है, बहुत ईजी तरीके से उसको डिस्क्राइब किया हुआ है। चलिए दोस्त आज की क्लास के अंदर आपको मैं मैं आपको समझाने वाला हूँ Mary Wollstonecraft के बारे में। ठीक है दोस्तों, वोलस्टोनक्राफ्ट इसका पूरा नाम है, आपको दोस्तों ध्यान रखना है। एक एक मतलब वर्ड ये है ना, अगर नेम में ही स्पेलिंग गलत कर दूँ मज़ा नहीं आएगा यार। चलिए तो सबसे पहले हम देखते हैं इसका इंट्रोडक्शन। देखिए ब्रिटेन के लंदन में जन्म हुआ इनका, सत्ताईस अप्रैल का दिन था उस दिन नाइन सेवनटीन फिफ्टी नाइन को, और दस सितंबर सेवनटीन नाइन्टी सेवन दोस्त लगभग अड़तीस साल की एज में, थर्टी एट ईयर्स की एज में दोस्तों इनका देहांत हो गया। बहुत कम एज तक ये जिए, लेकिन दोस्त जब तक ये जी, जब तक दुनिया भर के अंदर महिलाओं के समानता की बात कही दोस्त, इनको एक फेमिनिस्ट थिंकर के नाम से जाना जाता है। और ऐसे आपको ये पता होना चाहिए कि हर एक वो इंसान फेमिनिस्ट है जो महिलाओं में इक्वलिटी की बात करता है। अगर दोस्त आप देखोगे अपने आस पड़ोस या अपने आसपास देखोगे तो कहीं ना कहीं आपको कुछ तो अंतर दिख जाएगा सर्वाइवल के तरीके में कि एक लड़की को एक लड़के को कैसे कहीं ना कहीं भेदभाव या डिस्क्रिमिनेशन चीज़ आज भी है। अगर को गांव वगैरह देहात में जाते हैं तो वहाँ पे कुछ ज़्यादा मिल जाएगा आप सभी को, एक मेंटलिटी है। तो हम शुरू से ही देखते आ रहे हैं, स्टार्टिंग से ही देखते आ रहे हैं हम, तो हमें ये लगता है कि महिलाओं को सच में ही स्टार्टिंग से जो हम देखते आ रहे हैं वो ये जनरेशन बाय जनरेशन चलते जा रही है। और दोस्तों ये तो काफ़ी सदियों से चलते आ रही है ये। तो इसीलिए नाइनटीन और ट्वेंटी सेंचुरी के अंदर एक आंदोलन स्टार्ट हुआ, उस आंदोलन का नाम था नारीवाद। जैसे कि पर्यावरण को सुधारने के लिए, है ना, ओजोन परत को दोस्तों उस खतरे से बचाने के लिए, कार्बन डाइऑक्साइड से बचाने के लिए, पर्यावरण असंतुलन हो गया तो इंसान को खतरा हुआ, इन सबसे बचाने के लिए पर्यावरणवादी होते हैं जो पर्यावरण से लोगों को बचाते हैं। वैसे ही दोस्तों एक नारीवादी थिंकर हुए, नारीवादी एक फेमिनिस्ट जिनको कह सकता हूँ, एक ऐसे मतलब आप कह सकते हो पॉलिटिकल इनका ग्रुप हो गया जिन्होंने महिलाओं के बीच में इक्वलिटी की बात करी, क्योंकि इंसान महिलाओं को स्टार्टिंग से ही पॉलिटिकल राइट से दोस्तों वंचित किया गया, इकोनॉमिक राइट से, सोशल राइट से, और कहीं ना कहीं कुछ ऐसे डिस्क्रिमिनेशन का शिकार किया गया जिससे एजुकेशन से वंचित कर दिया गया। तो आज मॉडर्निटी के टाइम के अंदर जो सबसे पहली ऐसी वुमेन्स हुई, कौन है ये, क्या नाम है इनका, Mary Wollstonecraft, जिन्होंने महिलाओं के बीच में समानता की बात करी है। तो दोस्त इस तरीके से हम बात करते हैं इनके मेन मेन पॉइंट्स के ऊपर। तो इनका इस टाइम जन्म हुआ था, नारीवादी अधिकार के रूप में जाना जाता है इनको। ये सबसे फर्स्ट फेमिनिस्ट थिंकर है जिन्होंने महिलाओं की राइट्स की बात करी है, वुमेन एजुकेशन की बात करी है, इक्वलिटी की बात करी है, महिलाओं की लिबर्टी की बात करी है, राइट टू वोट की बात करी है दोस्त, ठीक है। मेरी दोस्तों वोल्स्टनक्राफ्ट जो है ये ये एक इंग्लिश की लेखिका है और एक फिलोसफर है। लंदन में इनका जन्म हुआ है तो वहीं की ये दोस्तों एक फिलोसफर रही और एक राइटर है ये। उस टाइम इनका जो बचपन था, इन्होंने ये फील किया कि किस तरीके से स्टार्टिंग से ही महिलाओं के साथ जो दोयम दर्जे का व्यवहार किया जाता है वो आज भी है। तो मॉडर्निटी के टाइम में लगभग नाइनटीन ट्वेंटी सेंचुरी के अंदर ये इंग्लैंड से निकलकर दुनिया भर के अंदर ये मैसेज दिया लोगों को कि किस तरीके से महिलाओं को अपने राइट्स के लिए मतलब खड़ा होना है जिससे कि इक्वलिटी आ सके, और कौन-कौन से वो पॉइंट्स हैं जिसके वजह से इनको आज दुनिया भर के अंदर जाना जाता है। तो मैरी जी की दोस्तों यहाँ पे कुछ पॉइंट होंगे, हम बात करेंगे। क्लियर है? तो महिलाओं के अधिकारों की जो बात करते हैं हम उनको फेमिनिस्ट या नारीवादी कहते हैं। तो ये उन्हीं में से एक है और कह सकते हो ये उनमें सबसे पहली पॉलिटिकल थिंकर है या पॉलिटिशियन है या दोस्त पॉलिटिकल फिलोसफर हैं जिन्होंने महिलाओं की इक्वलिटी की बात करी है, महिलाओं में और पुरुषों में समानता की बात करी है। तो दोस्त सबसे पहली है ये, ठीक है, फेमिनिस्ट, ठीक है, जो महिलाओं के बीच में अधिकारों की मांग करते हैं। क्लियर है? यहाँ पे हिंदी इंग्लिश मीडियम वाले दो बच्चे दोस्त जो होंगे हमारे, वो दोनों ही इसको देख सकते हैं। उनको इंग्लिश में यहाँ पे आपको मिल जाएगा लिखा हुआ, हिंदी में आपको यहाँ मिल जाएगा। दोस्त जैसे आप इंट्रोडक्शन समझ लोगे कि इन्होंने क्या क्या किया है, क्या इनका मतलब है, तो उसके बाद आपको बुक्स बताना होता है कि इनके द्वारा कौन कौन से फेमस बुक्स लिखे गई है। तो यहाँ पे मैंने कुछ बुक बता दिया आपको, जैसे कि a vindication of the rights of the women जो कि 1792 में आया है, a history of French revolution, a vindication of the rights of the man. देखो दोस्तों इन्होंने वुमेन पे भी लिखा है प्लस मैन पे भी लिखा है, जो कि 1790 में आया है। अ ट्रैवल नैरेटिव है दोस्तों। तो ऐसे इनके काफ़ी सारे बुक्स आ चुके हैं, जैसे कि thoughts on the education of daughters 1787 में आया। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है इनकी, ये वाली बुक, जो कि इन बुक में ही इन्होंने अपने एजुकेशन पे व्यूज़ दिए हैं, ठीक है। एंड इंग्लिश में भी यहाँ पे नाम मिल जाएंगे, कुछ एक्स्ट्रा बुक के भी मैंने आपको नाम बता दिए हैं। इनमें से आपको 3 से 4 बुक्स का नाम पता होना चाहिए दोस्त, ठीक है। एक ये नाम आपको पता होना चाहिए, एक ये नाम पता होना चाहिए और एक ये नाम पता होना चाहिए। ये तीनों नाम बुक्स के नाम विद ईयर्स आपको ये पता होना चाहिए। क्लियर है? चलिए तो इसके बाद हम देखते हैं अब कि नारीवादी के ऊपर इनका क्या विचार है, दैट मीन्स इनका व्यूज़ क्या है फेमिनिज्म के ऊपर। देखो सबसे बाद पहले हमें ये समझना होगा कि ये जो है कौन, मैरी, ये एक उदारवादी नारीवाद विचारक है, यानी कि ये लिबरल फेमिनिस्ट है। लिबरल यानी उदारवादी उनको कहा जाता है जो महिलाओं की लिबर्टी या कह सकते हो कि दुनिया में लिबर्टी की बात करते हैं। जब हम फेमिनिस्ट की बात करें प्लस और लिबरल वर्ड जोड़ दे, लिबरल यानी उदारवादी, तो ये एक ऐसे फेमिनिस्ट हो गए जो महिलाओं की स्पेशली लिबर्टी की, इक्वालिटी की, जस्टिस की एंड राइट टू वोट की, कह सकते हो कि उन सभी अपॉर्चुनिटी की बात करते हैं जो एक पुरुषों को मिल रहा है, एक मेल को मिल रहा है, बट महिलाओं को नहीं मिल रहा। तो एक तरीके से इक्वलिटी लाना चाहते हैं महिलाओं और पुरुष के बीच में। ये ये नहीं कहते कि महिलाओं को ज़्यादा मिले एज कंपेयर टू पुरुष, है ना, मेल, बट बराबरी का दर्जा जरूर मिलना चाहिए। तो ये पॉइंट है हमारा उदारवादी का, ठीक है। ये बोलते हैं कि उदारपन हो, उदारपन मतलब कोई रेस्ट्रिक्शन ना हो, स्टेट कोई रुकावट पैदा ना करे महिलाओं के कामों में। स्पेशली अगर कोई महिला चाहे वो पढ़ी लिखी है या नहीं है, बट उनमें कोई रोक टोक नहीं होना चाहिए, है ना। जैसे कि चार दीवारी में रखना, ये चीज़ गलत है, ये कहना है दोस्तों मैरी का, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, समान अधिकारों व अवसरों को बढ़ावा देना। इनका ये कहना है कि महिलाओं और पुरुषों के बीच में हमें इक्वल राइट्स और अपॉर्चुनिटी को प्रमोट करना चाहिए, ताकि जैसे एक पुरुष आगे निकलता है वैसे ही एक फीमेल भी आगे निकल सके। दोस्त ये सारी बातें इन्होंने अपनी vindication of the rights of women इसके अंदर, इस बुक के अंदर इन्होंने अपनी विचार दी है। इनका ये कहना है कि अगर देखा जाए पुरुष और महिलाओं में तो कोई भी डिफरेंस नहीं है। ये जो भेदभाव पैदा किया गया है ये पुरुष समाज के द्वारा पैदा किया गया है महिलाओं के प्रति, क्योंकि अगर देखा जाए तो प्रतिभा, गुण और चरित्र ये तीनों ही चीज़ पुरुष और महिला दोनों में ही पाया जाता है। अब देखो स्किल किस में नहीं है, तो इस चीज़ को लेकर आ, मतलब कि डिस्क्रिमिनेशन करना कि तू गर्ल्स है या तू एक महिला है इसलिए तेरे में वो पावर्स या वो एबिलिटी नहीं है जो एक पुरुष में है, ये चीज़ गलत है। इन्होंने ये मुद्दा उठाया। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं मैरी का शिक्षा पे क्या है, मतलब कि मेन जो इनके व्यूज़ है एजुकेशन के ऊपर वो क्या है। एग्जाम्स के अंदर दोस्तों एजुकेशन पे इनके व्यूज़ पूछे जाते हैं आपसे। चलिए हम एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले जो भी अपने व्यूज़ देते हैं थिंकर्स, वो अपनी किसी ना किसी बुक्स में ही देते हैं। तो इनकी जो एक फेमस बुक है जिसका नाम है thoughts on education of daughters, जो कि 1787 में आई है। अब इन्होंने क्या क्या कहा है हम ये समझते हैं। इस बुक के अंदर इन्होंने एक माँ को उत्साहित किया है, दैट मीन्स इन्होंने एक माँ को संदेश दिया है, एक मदर को संदेश दिया है कि कैसे एक बचपन से ही वो अपनी बेटी को इस तरीके के संस्कार दे कि वो एजुकेटेड हो सके। दोस्त इसको इन्होंने पॉइंट में बताया, जैसे बेटियों को बचपन से ही, सिंस चाइल्डहुड से ही एजुकेशन देना चाहिए। वो एजुकेशन जो समाज के अंदर संस्कार सिखाते हैं। जरूरी नहीं है दोस्त हम बुक की किताबी ज्ञान से ही लोगों को सिखा सकते हैं, पहले संस्कार सिखाना चाहिए फिर शिक्षा देनी चाहिए। तो वो संस्कार जो बचपन से ही सिखाना चाहिए। अगर दोस्तों महिला अगर शिक्षित हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली ये जो डिस्क्रिमिनेशन का जो ये चल रहा है ना थ्योरी, ये ख़त्म सा हो जाएगा। लेकिन होता क्या है, एक मेल को तो दोस्त पढ़ाया जाता है, एक लड़के को पढ़ाया जाता है, पर लड़कियों को तो भाई शुरुआत से ही, और ज़रूरी नहीं है ये सिर्फ डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर ही हो, तो डेवलप कंट्री में भी ऐसा रहा है स्टार्टिंग में। वो तो अब मॉडर्निटी में जाके आपको दोस्त पता होना चाहिए कि राइट टू वोट महिलाओं को नहीं दिया गया वेस्टर्न कंट्री के अंदर है दोस्त। मॉडर्न तो अब जाके कुछ सालों पहले मिलना, अब जो कह सकते हो कि ट्वेंटी सेंचुरी के अंदर मिलने स्टार्ट हुई, पहले नहीं था। अब देखो ना यार कि 1920 के आसपास ब्रिटेन में मिला, वो 1944 के अंदर फ्रांस में मिला। सोचो इंडिया, आप कह सकते हो कि हमारी एक महानता है कि भारत जब आज़ाद हुआ तो आज़ादी के टाइम से ही सभी को राइट टू वोट दिया। अब वो चाहे महिला हो या पुरुष हो, चाहे वो किसी भी जाति वंश का हो, तो अपने आप में ये एक बहुत मतलब कि कह सकते हो कॉम्प्लिकेटेड काम था। हमने इक्वलिटी और लिबर्टी के दोस्तों प्रिंसिपल पे अपने आप को आगे बढ़ाया है। तो ये चीज़ दोस्तों इनका कहना है कि बेटियों को यानी गर्ल को स्टार्टिंग से ही एजुकेशन एजुकेशन देना चाहिए। अगर वो एजुकेटेड होगी तो जो घरेलू हिंसाएं होती हैं ना प्रॉपर्टीज़ को लेकर, वो भी कम होगा। प्लस जो घरेलू संपत्ति है उनमें महिलाओं को भी अधिकार मिलना चाहिए। आज क्या होता है दोस्त, महिलाओं को यानी एक बेटी को प्रॉपर्टी में राइट नहीं होता, इन राइट्स को भी देना चाहिए, ये डिमांड करिए मैरी ने, ठीक है, अपनी बुक के अंदर। अब दोस्त इनकी बुक जो है ये thought on the education of women, जो कि 1787 में आई है, इस बुक के अंदर इसने तमाम बातें बताई है। और जब ये दोस्तों बातें कह रही हैं अपनी, आप याद करो, ये देखो 1787 का है, ये वो टाइम है जिस टाइम आगे चलकर 1789 में 1789 में क्या हुआ था, अमेरिका व फ्रांसीसी क्रांति हुई थी, यानी कि अमेरिकन और फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था। 1776 के अंदर अमेरिकन रेवोल्यूशन और 1789 के अंदर फ्रेंच रेवोल्यूशन, इन दोनों ने ही दोस्तों घी में आग डाल दिया। कह सकते हो दोस्तों एक मुर्दे में जान डाल दिया। क्यों? क्योंकि उस टाइम देखा गया कि फ्रेंच के अंदर भी दोस्तों कहीं इक्वलिटी की बात हुई, लिबर्टी की बात हुई, फ्रेटर्निटी की बात हुई, साथ ही देश के अंदर रिपब्लिक लाने की यानी कि डेमोक्रेसी लाने की बात हुई, क्योंकि लुई सोलवा के प्रति सभी लोग खड़े हो गए थे, तानाशाही को उखाड़ के फेंकना था। तो क्या यहीं से एक इक्वलिटी की जो प्रिंसिपल है वो निकल कर आई और मैरी ने इसको बहुत आगे तक प्रमोट किया। दोस्तों अगर देखा जाए जब अमेरिकन रेवोल्यूशन हुआ था तो वहाँ से फंडामेंटल राइट्स निकल कर आया, राइट्स की बात की गई। तो ये दोनों जो रेवोल्यूशन हुए, इन दोनों का इफेक्ट मैरी के ऊपर पड़ा। क्लियर है दोस्त। वोलस्टोन जो है इन्होंने क्या किया, इनकी जो एक कोटेशन है दोस्त, एग्जाम में जब भी आप किसी भी आंसर को प्रेजेंट कर रहे होगे तो याद रहे इंट्रोडक्शन के देने के बाद उस थिंकर के कुछ कोटेशन होते हैं जो उन्होंने अपने व्यूज़ प्रेजेंट किए होते हैं। जैसे कि वोलस्टोनक्राफ्ट के अनुसार यदि महिलाओं को शिक्षा व्यवस्था में समान अवसर प्राप्त होंगे तो राजनीतिक जीत व सामाजिक जीवन में लैंगिक भेदभाव को समाप्त किया जा सकता है। यानी कि अगर एजुकेशन इक्वलिटी के साथ मिले तो पॉलिटिक्स के अंदर भी और सोशल लाइफ के अंदर भी महिलाओं को कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं झेलना पड़ेगा। कह सकते हो कि इक्वलिटी आ जाएगी। लेकिन स्टार्टिंग से ही अब देखोगे तो भाई लड़की है नहीं घर में रहे, लड़का है तो वहाँ जाओ, बाहर जाके खेल ले, कोई दिक्कत नहीं है, कोई टाइम का बाउंडेशन नहीं। लेकिन लड़की है तो टाइम का बाउंडेशन है, ये पहनना नहीं, वो नहीं पहनना, वहाँ नहीं जाना, वहाँ नहीं बैठना, ये सारी वो बातें हैं। इससे नहीं खेलना, उसके साथ नहीं खेलना, तेरा दोस्त कौन है, इतने सारी मतलब बाउंडेशन, इतने सारे क्वेश्चंस जो स्टार्टिंग से भर दिया जाता है उस लड़की के मन में। और यही चीज़ हमारे आसपास के लोग भी सुनते हैं, तो एक मेंटलिटी बन जाती है कि लड़की है, अच्छा भाई, अब कोई रो भी रहा होता है, अरे कैसा लड़कियों जैसा रो रहा है तू। तो ये सारे वो कमेंट हैं जो जो इंसानों ने स्टार्टिंग से ही जब वो एक लड़की पैदा होती है दोस्त, जब से ही वो सुनते हुए आती हैं। तो कह सकते हो कि एक हमारा ऐसा पूरा क्लास हो चुका है जिसने महिलाओं की एक बाउंडेशन लगा दी है, जिसकी वजह से ये जेंडर डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलता है। तो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन कैसे ख़त्म हो सकता है ये बताते हैं दोस्त मैरी अपनी बुक के अंदर। तो यहाँ से शिक्षा के ऊपर इन्होंने अपने व्यूज़ दिए हैं, एजुकेशन के ऊपर अपने व्यूज़ दिए हैं। अब देखते हैं दोस्तों क्या क्या व्यूज़ है। सबसे पहला पॉइंट, ब्रिटिश मध्य वर्ग में, देखो इनका जन्म इंग्लैंड में हुआ है, लंदन में हुआ है। तो इन्होंने जो ब्रिटेन के अंदर जो मिडिल क्लास के वुमेन्स हैं उनको एजुकेटेड करने की सबसे पहले बात कही, जिससे लंदन के अंदर दोस्त यानी ब्रिटेन में एजुकेशन का माहौल बनेगा, महिलाओं को अपने राइट्स के बारे में पता चलेगा। देखो एजुकेशन क्या करता है, आपके माइंड को खोल देता है, आप सही और गलत का पहचान कर पाते हो, आपको ये समझ में आ जाएगा कि मेरे लिए क्या सही है और मेरे देश के लिए क्या गलत है। अब आपको ये समझ में आ गया तो आप उन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करोगे जो देश और आपके लिए दोनों के लिए फ़ायदेमंद होगा। इसलिए ये चीज़ आपको दोस्तों कौन बताएगा, एजुकेशन बताएगा। क्योंकि जो चीज़ गलत है आपको गलत का तभी पता चल पाएगा जब आपको सही का पता है, क्योंकि हम कैसे डिफरेंस कर पाएंगे। अब दोस्तों मान लो कि सिगरेट पीना गलत है, हमें ये तभी पता चल पाएगा जब सिगरेट की मतलब कि आप कह सकते हो उसके पीछे की सारी बुराइयां क्या क्या है। अब दोस्त कहने का मतलब सिंपल ये है कि एक कोई भी समाज हो हमारा, कोई भी सोसाइटी है, उस सोसाइटी के अंदर जितने भी लोग रह रहे हैं उन लोगों के अंदर एक ऐसा कम्युनिटी अगर पैदा हो जाता है जिस कम्युनिटी के उस और राइट से और अपॉर्चुनिटी से अगर मतलब कि वंचित रखा जाता है दोस्त, उनके ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगा दिया जाता है, तो वो समाज पूरा, वो कम्युनिटी हमारा वो डेवलप नहीं कर पाएगा। और इसी वजह से समाज में दोस्तों खाई बन जाती है। और महिला और पुरुष का एक एग्जाम्पल दोस्तों यहाँ पे यही है। नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहे हैं यहाँ पे, चाहे वह माँ हो या पुत्री हो या एक पत्नी हो। यानी कि इन्होंने स्टार्टिंग से ही एक माँ के रूप में भी एजुकेशन लेना चाहिए, एक अगर बेटी है तो बेटी के रूप में भी, अगर वह एक वाइफ है तो एक वाइफ के रूप में भी, तीनों को ही एजुकेशन लेना चाहिए। दोस्त इस तरीके से इन्होंने एजुकेशन पे काफ़ी ज़्यादा फोर्स किया है महिलाओं के। एजुकेशन ही वो चीज़ है जो महिलाओं की, आप दोस्त कह सकते हो कि जो इक्वलिटी वाली बात है वो ला सकती है। देखो अभी क्या होता है कि अगर देखोगे कि एक महिला अपने या तो अपने हस्बैंड के ऊपर डिपेंड रहती है, जब शादी नहीं हुई है तो अपने फादर के ऊपर डिपेंड रहती है। वो आज का टाइम अलग हो गया है ज़्यादातर तो शहरों के अंदर कि लड़कियाँ दोस्तों कहीं ना कहीं कमाने जाती है, आज तो पैसा अर्न करती है और वो इंडिपेंडेंट रहती है। अगर आज भी देखा जाए तो कई सारी ऐसी लड़कियाँ हैं जो जिनको चार दीवारी में रखा गया है या वो खुद ही चार दीवारी के अंदर है और अपने पेरेंट्स पे ही डिपेंड है। अगर वो फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट हो तो कहीं ना कहीं लग सकता है कि हाँ सच में यार, है ना। देखो सोसाइटी हमारी बहुत एडवांस हुई है पहले के मुकाबले में, लेकिन आज भी गाँव देहातों के अंदर ये करना ज़रूरी है। कई तो दोस्तों मेंटलिटी ये रहती है कि नहीं बेटे को काम पे भेजना ही नहीं है, लड़कियाँ काम थोड़ी करती है, लड़कियाँ तो घर के काम करने के लिए बने, बनाई गई है। तो बहुत सारे दोस्तों ऐसे मेंटलिटी है, जबकि महिला और पुरुष में क्या भेदभाव करना है यार, है सोचो ज़रा। जब तक बेटी घर के अंदर है, अपने माता पिता के पास है, पेरेंट्स के पास है, जब तक उसको यही मान के काम करना चाहिए कि मेरा दुनिया, मेरा संसार सब कुछ यही है। जब वो यहाँ से जाए तो जहाँ पे वो गई है उसको संसार मान ले, फिर वो वहाँ के लिए करे। एक महिला के दोस्तों एजुकेटेड हो जाने से कई घर एजुकेटेड हो जाएंगे। तो ये चीज़ मैरी कह रही है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, पितृसत्तात्मक समाज में बराबरी का स्थान मिल जाएगा अगर महिलाओं को एजुकेशन स्टार्टिंग से दिया जाए। देखो हमारा समाज दोस्तों क्या है, पितृसत्तात्मक है, यानी कि पेट्रियार्कल सिस्टम है हमारा सोसाइटी के अंदर। और इस हमारे पूरे समाज ने क्या कर दिया कि ये पिता, पुत्र, बेटा, इस पूरे इस इम्पोर्टेंस को सदियों चलते दोस्तों बनाए आते आ रहे हैं। और आज अगर देखा जाए गांव के अंदर, समाज किसी भी दोस्तों अंदर महिलाओं को कमज़ोर और एक पुरुष को कह सकते हो कि एक ताकतवर इंसान माना गया है। आप काम के लेवल पे कह सकते हो या वजन उठाने के लेवल पे, और ये चीज़ एक्सेप्ट करते हैं मैरी। तो ये क्या कहते हैं <clears throat> कि दुनिया के अंदर महिलाओं को अगर हम इस चीज़ को लेकर कमज़ोर माने कि यार नहीं पुरुष से वो कुछ कर लेते हैं, देखो बायोलॉजिकल चीज़ वो अपने अपनी जगह है, है ना, जो शारीरिक संरचना है, जो बॉडी स्ट्रक्चर है हमारा वो अलग है, वो तो भगवान ने ही अलग बनाया है हमें। लेकिन अगर हम स्किल की बात करें, जो स्किल पुरुष के अंदर है वो महिला के अंदर भी है। खान पान, रहन सहन, बोल चाल, सब कुछ, फीलिंग, सब कुछ तो एक ही है। लेकिन स्टार्टिंग से ही जो मैंने आपको बताया ना, जो हमें बचपन से दोस्तों वो घोल दिया जाता है, हमारे माइंड में डाला जाता है, वही चीज़ चलते आती है। तो जो हमने सुना है वही हम करते भी हैं, तो यही होता है। तो यही चीज़ दोस्तों ख़त्म करने की मेरी बात करती है यहाँ पे, ठीक है। यह पितृसत्तात्मक समाज हमें ख़त्म करना है, जहाँ पे पिता यानी कि कह सकते हो कि पुरुषों का महत्व दिया जाता है, एक मेल को महत्व दिया, इंपॉर्टेंस दी जाती है। महिलाओं को दोस्तों प्रॉपर्टी में कोई हक भी नहीं होता, ठीक है। ये चीज़ है यहाँ पे। संपत्ति में कोई अधिकार ना होने की वजह से भी इनका कोई इंपॉर्टेंस नहीं रह जाता। आज दोस्तों महिलाओं को देखो ये भी कहा जाता है ना कि वुमेन क्या है यार, उसको शादी होगी तो कहीं और चली जाएगी, तो पापा की संपत्ति में उसका अधिकार होके भी क्या होगा, बेटों का अधिकार होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे कह के इस पॉइंट को नकार दिया जाता है। नेक्स्ट क्या है दोस्तों, घरेलू हिंसा। देखो आज देखा जाए तो दहेज प्रथा का एक बहुत बड़ा रीज़न है डोमेस्टिक वायलेंस के अंदर। दोस्तों नशीले पदार्थों का सेवन करके जो अलग अलग दोस्तों वुमेन्स को तंग करना, डोमेस्टिक वायलेंस के अंदर मारपीट करना, ये बहुत देखा जाता है। और ये ऐसे उन इलाकों में देखा जाता है दोस्त जो ज़्यादातर अनएजुकेटेड है, वहाँ पे एजुकेशन का माहौल बना के ही स्टार्टिंग से ही इसको ठीक किया जा सकता है। ये सारी बात दोस्तों मैरी कह रही है अपनी बुक के अंदर, ठीक है। कौन से बुक के अंदर? जो एजुकेशन पे उन्होंने अपनी बुक लिखी है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे पास, अब vindication of the rights of the women 1792 में दोस्तों ये बुक आई। और इस बुक के अंदर ही दोस्त जब इन्होंने अपने विचार दिए, उस विचार के बाद ये फर्स्ट फेमिनिस्ट बन गए पूरी वर्ल्ड के अंदर, क्योंकि इन्होंने सबसे पहले महिलाओं की राइट्स की बात करके पहली ये नारीवादी थिंकर कहलाई, नारीवादी विचारक कहलाई। दोस्त इन्होंने क्या किया, एडमंड बर्क एक पॉलिटिकल थिंकर है, इसकी आलोचना करी है। किसकी? एडमंड बर्क की। क्यों आलोचना करी है भाई? इसने अपने बुक, इस बंदे ने अपने बुक के अंदर, इस बंदे का बुक का नाम क्या है, reflection on revolution in France 1789। इस बुक के अंदर एडमंड बर्क ने ये कहा है कि जो लैंगिक समानता है ना, ये आ ही नहीं सकती है, पुरुषों को विशेष स्पेशल अधिकार है। यानी दोस्त इसने क्या किया है कि स्पेशल या कह सकते हो कि महिलाओं को कम और पुरुषों को ताकतवर बताया है, इसलिए जो राइट है, जो स्पेशल अपॉर्चुनिटीज़ है, वो पुरुषों को ही मिलना चाहिए। इस तरह के दोस्तों लैंगिक समानता की बात करने की बात कही गई है। और मैरी इसकी आलोचना करती है भाई कि एडमंड ने जेंडर इक्वलिटी की बात नहीं कही है, इसलिए इसकी आलोचना करती है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, महिलाओं में अनेक विशेषताएं पाई जाती हैं। इन्होंने बताया कि एक महिला अपनी बुद्धि का, अपनी इंटेलिजेंसी का यूज़ करके दोस्त अपनी जो हिडन टैलेंट है उसका प्रयोग करके अपनी एक अलग ही पहचान बना सकती है। तो अगर वो एक लड़की, अगर वो एक वुमेन है, ये कहकर उसके अंदर कोई कमजोरी है, वो शक्ति से हीन है, वो ऐसा नहीं कर सकती है जो एक लड़का कर सकता है, दोस्त ये चीज़ गलत है, जो कि मैरी यहाँ पे इन पॉइंटों को गिनवाती है, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट में क्या कहते हैं दोस्त, ये पितृसत्ता का विरोध करते हैं, यानी कि क्रिटिसाइज ऑफ पैट्रियार्की सिस्टम। अब पैट्रियार्की सिस्टम तो आपको पता है यार कि पिता मर गया तो उसके पुत्र का उसके प्रॉपर्टी पे राइट हो जाएगा, यानी कि बेटे बाप के बाद उसका बेटा, बेटे के बाद उसका बेटा, बेटे के बाद उसका बेटा, यानी कि ये बाप और बेटे की जो जो परंपरा ही चलती रहेगी, यानी कि महिलाओं को कोई राइट नहीं। और महिलाओं को दोस्तों एक दो दर्जे का राइट देखा देगा यहाँ पे, यानी कि कह सकते हो कि दर्जा दिया जाता है। अब इसका एक रीज़न बताया, यानी कि आज के टाइम पे जो पेट्रियार्की सिस्टम है, मैरी कहती है कि मेन जो इसका रीज़न ये है कि महिला की जो एक जो प्रवृत्ति होती है, जो महिला की जो एक नेचर होती है वो सहनशील होती है।
यानी कि पैट्रियार्की सिस्टम के अंदर हम सब रह तो रहे हैं, सभी वुमेन रह रही है, लेकिन इसके ऊपर कोई कोई आवाज़ नहीं उठाता, ये आराम से लोग सह लेते हैं, जिस वजह से ये पैट्रियार्की सिस्टम शुरुआत से लेकर अब तक चली आ रही है। मेरी दोस्त ये कहते हुए इसका विरोध करती है कि महिलाओं को जागना चाहिए, तभी इसका अंत किया जा सकता है। कहीं ना कहीं अगर पूरा तरीके से अंत अंत ना भी हो दोस्तों, हद तक इसको समाप्त यानी कि कम जरूर किया जा सकता है। ठीक है, पुरुष व महिलाओं के मध्य में समानता तभी लाया जा सकता है जब पैट्रियार्की सिस्टम खत्म होगा। तो इनका जो मेन चीज़ है दोस्तों, पैट्रियार्की सिस्टम को ख़त्म करना है, कह सकते हो महिलाओं और पुरुष के बीच में समानता लाना है। ठीक है, ख़त्म मतलब ये हो गया, इसका मतलब ये नहीं है कि सभी <laughs> पुरुषों को ख़त्म कर दो, ख़त्म मतलब ये है कि महिलाओं को भी वही राइट दिया जाए जो एक मेल यानी पुरुषों को दिया जा रहा है। महिलाओं को ये कह के डिस्क्रिमिनेशन किया जाए कि तू एक महिला है, महिला में ये चीज़ करने की क्वालिटी नहीं होती है, महिला ये चीज़ नहीं कर सकती है, तो वो एक गलत बात होगी दोस्तों। आज तो डिफेंस से लेकर हेल्थ, एजुकेशन सभी सेक्टर के अंदर महिलाओं ने अपना परचम जमा रखा है। दोस्तों आज बहुत ज़्यादा कह सकते हो कि एडवांस लेवल पर हो चुका है। नेक्स्ट पॉइंट क्या कहती है मैरी, तार्किकता एवं कारण में विश्वास करने की बात कहती है। यानी कि जो भी हम काम करते हैं उनमें हमेशा क्वेश्चंस एक होना चाहिए और एक लॉजिक के साथ काम किया जाना चाहिए। मान लो दोस्तों कोई एक दो काम है, आप दोस्तों देखोगे कि आज हम अपने एरियाज वगैरह में देखते हैं कि जो बैटरी रिक्शा होती है वो कहीं ना कहीं एक वुमेन भी चला रही होती है। तो अगर हम देखें कि बैटरी रिक्शा तो एक पुरुष का है भाई, या रोटो रिक्शा तो भाई एक पुरुष चलाएंगे, या महिला को चला रही है। तो अभी तक एक परंपरा ऐसा नहीं है कि वो नहीं चला सकती। अपनी जीविका को दोस्तों पूरा करने के लिए, अपने आप को सर्वाइव करने के लिए एक महिला भी वो काम कर सकती है जो पुरुष करता है, अपने पेट को पालने के लिए। दोस्तों लीगल बात, लीगल काम की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना है हमें। तो सारे काम लॉजिक और रीजंस के बेस पे होना चाहिए, ना कि एक परंपराओं और अंधविश्वास के बेस पे कि नहीं भाई ये महिला है तो वो ये काम नहीं कर सकती। ये चीज़ गलत है यहाँ पे, ये चीज़ यहाँ पे गिनवाती है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, लैंगिक समानता और वर्ग समानता की समर्थक है, यानी कि ये एक सपोर्टर है जेंडर इक्वालिटी की। मैन और वुमेन दोनों दोस्त बराबर हैं, इक्वल है, कानून के नज़रों में भी और समाज के नज़रों में भी होने चाहिए। ये पैट्रियार्कल सिस्टम के आड़ पे आके महिलाओं को दोस्तों कम आंकना, ये इतिहास की जो भूल है ये आज भी चल रही है, जिसको कम करना है यानी ख़त्म करना है। साथ ही दोस्तों ये वर्ग समानता की बात करते हैं। ऐसा नहीं है कि एक महिला गरीब है, एक महिला अमीर है, तो महिला के बीच में ही आपस में डिस्क्रिमिनेशन क्रिएट हो जाए। मान लो दोस्तों एक महिला गरीब है तो उसके पास वो स्किल नहीं है, वो वो काम नहीं कर सकती जो एक अमीर महिला कर सकती है। तो यहाँ पे दोस्तों ये महिलाओं के बीच में भी क्लास इक्वलिटी की बात करते हैं, जो कार्ल मार्क्स ने कही है आगे चल के।
ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, अधिकार और प्रतिनिधित्व। ये महिलाओं को राइट, पॉलिटिकल राइट यानी कि इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने की, वोटिंग करने की, ये राइट देने की बात करते हैं। साथ ही दोस्त ये चुनाव लड़ भी सकते हैं और वोट डाल भी सकते हैं। ये इनकी क्वालिटीज़ हैं। तो इन क्वालिटीज़ की वजह से दोस्त कह सकते हो कि एक महिला के अंदर एक सेम जैसे कि पुरुष कर सकते हैं वैसे ही महिला भी कर सकती है, इसलिए पॉलिटिकल राइट्स के सपोर्टर है मैरी। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, स्वतंत्रता और समानता पर इनके विचार क्या है, यानी कि thoughts on liberty and equality. देखो मैरी ने दोस्त महिला के सभी सेक्टर में लिबर्टी की बात कही है। अब एक महिला अपने जब तक वो घर में है, पेरेंट्स के छत्र छाया में रह रही है, तो वो उसको पूरी लिबर्टी होनी चाहिए। ये कहकर कि तू एक लड़की है इसलिए तू घर से बाहर जाएगी तो अकेले नहीं जाएगी, अपने भाई या पापा को लेकर जाएगी। ये कहकर तू आज वहाँ जा रही है तो तू अपना दोस्त मुंह ढक के जाएगी या कपड़े तू छोटे नहीं पहनेगी, तू टाइम से घर के अंदर आ जाएगी। तमाम तरह की दोस्तों बातें कह के, के जो एक रेस्ट्रिक्शन लगाया जाता है वुमेन पे, तो हमारे माइंड में वो चीज़ ना भर जाता है। अब एक भाई जो है वो अपनी बहन के साथ ऐसा होता हुआ देख रहा होता है, जब एक भाई एक बाप बनेगा तो अपने बेटे के साथ भी वो वही करेगा। समझ में आया दोस्तों मैं जो यहाँ पे बता रहा हूँ। इसीलिए इनका ये कहना है कि लिबर्टी होनी चाहिए। अब वो एक चीज़ है कि देखो कोई भी पेरेंट्स अपने बच्चों का भला ही चाहते हैं ना यार। अब सोसाइटी के अंदर जो गंदगी है उसके वजह से अगर एक वुमेन पे पूरा रेस्ट्रिक्शन ही लगा दो, उसको कमरे में बंद करके रख दो, वो बेचारी वहीं ज़िंदगी में सड़े सड़े रह जाए यार, है ना। उसको इस तरीके से देखो, एक महिला जैसे रूसो क्या कहता है कि एक इंसान सही और गलत में अंतर करना जानता है, तो एक लड़की के लिए क्या सही है क्या गलत है वो जानती है। ये किस कामों को करके वो अपने माता पिता का नाम रोशन कर सकती है और किन कामों को करके वो नाम को डुबा सकती है, वो ये काम सही से और अच्छे तरीके से जानती है। तो ये चीज़ यहाँ पे मैरी यहाँ पे कहती है, ठीक है। तो इक्वलिटी और लिबर्टी की बात करती है सभी सेक्टर के अंदर वुमेन के ऊपर। साथ ही दोस्त मैरी ने क्या किया है, रूसो की क्रिटिसिज्म करी है, ये इसकी आलोचना करी है, देख लीजिए इसकी सेकंड यूनिट में मैंने पढ़ाया था ना आपको इसका, जेंडर बिल की थ्योरी एंड सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी। दोस्तों रूसो ने एक बुक लिखी थी, आपको मैंने बताया था 1950 के आसपास, और इस बुक का नाम क्या था, ईमेल। क्या नाम था दोस्तों, ईमेल। इस बुक के अंदर रूसो ने क्या कहा कि महिला जो होती है ना, एक वुमेन जो होती है वो सिर्फ घरेलू कार्य के लिए ही उपयुक्त है, यानी उपयोगी है बस। यानी कि एक महिला को घर के काम करने के लिए ही माना जाना चाहिए, इसके अलावा वो कुछ कर ही नहीं सकती है। दोस्तों यहीं से निकल कर आता है चार दीवारी का सिद्धांत। दोस्तों ये कोई सिद्धांत है नहीं, बस मैंने अपने तरफ से बना के बोल दिया आपको। चार दीवारी का सिद्धांत ये एक ऐसा सिद्धांत है जिसके अंदर महिलाओं को चार दीवार के अंदर ही रखा जाता है, चार दीवार से बाहर नहीं निकाला जाता, और उनको ये लगता है कि महिला सिर्फ घर के काम ही कर सकती है, बच्चों को पाल सकती है, खाना बना सकती है, झाड़ू पोछा लगा सकती है, और एक पति को जब वो रात में आए तो उसको खुश कर सकती है, बस यही उसका काम है। दोस्त इसी वजह से एक महिला को एक वस्तु के समान माना गया है, एक बच्चा पैदा करने वाली फैक्ट्री तक दोस्तों कह दिया गया है, एक बच्चा पैदा करने वाली मशीन तक कह दिया गया है। तो हमारे जैसे कि एरिस्टोटल ने दोस्तों क्या क्या कहा है आपको पता है महिलाओं के बारे में कि उनकी बुद्धि इस तरीके की नहीं होती जो पुरुषों में होती है, मंद बुद्धि की होती है, तमाम दोस्तों बातें कही है। जे एस मिल ने भी दोस्त पॉलिटिकल राइट्स देने की बात भी नहीं कही थी महिलाओं को, एंड दोस्त अरिस्टोटल ने तो सिटीजनशिप भी नहीं दी थी, महिलाओं को नागरिकता मिलनी ही नहीं चाहिए, वो वोटिंग डाल ही नहीं सकती है, ना ही चुनाव लड़ सकती है। तो ये सारी चीज़ें जो मेंटलिटी है वेस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर ये स्टार्टिंग से ही रही है, तो हम डेवलपिंग कंट्रीज़ में भाई क्यों नहीं रहे होगी यार, तो प्रभाव तो आएगा ही आएगा, क्योंकि ज़्यादातर जो हमारे वर्ड हम जो देखेंगे फलाना वर्ड लैटिन वर्ड से निकल कर आया है, तो कहीं ना कहीं वेस्टर्न कंट्री का इन्फ्लुएंस हम पे आया हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखना है। तो रूसो ने कहा था कि जो महिला है वो डोमेस्टिक लाइफ में ही सही से रह सकती है, यानी कि घरेलू काम भी सही से कर सकती है, अदरवाइज वो कुछ भी नहीं कर सकती। तो इसी बात को लेकर क्या किया मैरी ने दोस्त रूसो की आलोचना करी, क्रिटिसिज्म करी। किस बुक के अंदर? मैरी ने दोस्त अपनी book a vindication of the rights of women, इस बुक के अंदर इसने लिखा कि रूसो ने जो कहा है महिलाओं के बारे में कि वो घर के ही काम के लिए उपयोगी है, ये चीज़ गलत है। वो घर के काम के साथ साथ दोस्तों आज भी जीता ज़्यादा एग्जाम्पल है, जो एक वुमेन या एक दोस्तों एक महिला वो किसी की वाइफ भी हो सकती है, तो वो घर का भी दोस्त पहले काम काम करती है। अगर वो एक वाइफ नहीं भी है तो वो घर का भी काम करती है, पहले वो जॉब भी करने जाती है, अपने आप को एक फाइनेंशियल हेल्प भी देती है अपने घर वालों को। तो आज ये पूरा टोटली चेंज हो चुका है। तो यहीं पे मैरी कहती है कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ वो घर के ही काम के लिए उपयोगी है, वो वो सब कुछ कर सकती है जो एक पुरुष कर सकता है। तो ये चीज़ में करना, डिफरेंस करना कि पुरुष नहीं कर सकता या महिला कर सकती है, या महिला नहीं कर सकती है पुरुष कर सकती है, ये दोस्तों है ना ये जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, ये ख़त्म करने की बात करती है मैरी यहाँ पे, ठीक है। इसलिए रूसो की आलोचना की गई है यहाँ पे दोस्तों, आपको ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्या है, जो मैरी है दोस्त वोल्स्टनक्राफ्ट, जो इसकी खुद की हम आलोचना करते हैं, मैरी की भी आलोचना की जाती है। इसने तो दोस्तों एडमंड बर्क की आलोचना करी है एंड रूसो की आलोचना करी है मैरी ने। अब मैरी की आलोचना करते हैं हम कि जो इसने अपने प्रिंसिपल दिए हैं। देखिए सबसे पहले तो इन्होंने महिलाओं के शोषण के को, यानी दोस्तों जो इन्होंने वुमेन के जो एक्सप्लोटेशन की बात कही है, उसको व्यक्ति के शोषण के रूप में बताया है, है ना। यानी कि तो ज़्यादातर इन्होंने जो बातें कही है ये कहा है कि एक पर्सन का इस तरह के शोषण किया जा रहा है, एक्सप्लोटेशन किया जा रहा है। वुमेन वर्ड कम यूज़ किया गया यहाँ, यानी दोस्तों वुमेन को सही से यानी कि एक्सप्लेन नहीं किया इन्होंने, या दोस्तों ज़्यादातर जगह पे इन्होंने एक पर्सन की बात कर रही है, है ना, एक वुमेन की बात नहीं कर रहे स्पेशली, जबकि वास्तविक रूप में या लैंगिक शोषण की दोस्तों एक यानी जेंडर एक्सप्लोटेशन इनका मेन मुद्दा रहना चाहिए कि एक फेमिनिस्ट है ये, बट एक पर्सन की एक्सप्लोटेशन की बात कर रहे हैं दोस्त, यहीं पे स्पष्ट इनका हो जाता है, इसलिए इनकी आलोचना की जाती है। सामूहिक भगिनी समाज, भगिनी समाज मतलब सिस्टरहुड का निर्माण नहीं होगा तब तक लैंगिक समानता स्थापित नहीं होगी। दोस्त जिसके ऊपर ध्यान दिया ही नहीं किसने, मैरी ने। मैरी ने दोस्तों ये तो कह दिया कि हाँ ये ख़त्म होना चाहिए, ये ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, लेकिन दुनिया की सभी महिलाएं एक साथ एक मंच पर खड़े होकर इस चीज़ के लिए आवाज़ उठाए ताकि फेमिनिस्ट जो आगे हैं ये मतलब दोस्तों कह सकते हो कि एक एक जब महि, पूरी महिला समाज कहती है तो जिस चीज़ से उनको वंचित रखा गया है, जो जो चीज़ पर रेस्ट्रिक्शन लगाया गया है, वो उनको मिलना स्टार्ट हो जाता है दोस्त। इसलिए इन दो पॉइंट के लिए आलोचना की जाती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आलोचना इन दो पॉइंटों में आलोचना होने के बाद भी कि जो मैरी के जो सारे जो सिद्धांत हैं एजुकेशन पे एंड वुमेंस लिबर्टी पे, चाहे दोस्त ये सब खत्म हो जाते हैं, ऐसा नहीं है दोस्त। आगे आने वाले जितने भी फेमिनिस्ट थिंकर हुए उनके दोस्त सबसे बड़ी जो इंस्पिरेशन रही है वो मैरी ही रही है। तो दोस्तों प्रेरणा का स्रोत रही है आगे आने वाले सभी फेमिनिस्ट थिंकर के लिए, क्योंकि ये सबसे पहली फर्स्ट फेमिनिस्ट थिंकर है जिन्होंने महिलाओं के अधिकारों की बात करी है, वुमेंस एजुकेशन की बात करी है, वुमेंस लिबर्टी और पॉलिटिकल राइट्स की बात करी है। साथ ही दोस्त फिलोसफर के दुनिया के अंदर इन्होंने महिलाओं को एक इम्पोर्टेंस दर्जा देने की बात कही है। दोस्त इस तरीके से आज का ये हमारा टॉपिक है कि इंट्रोडक्शन से लेकर पूरा क्रिटिसिज्म और कंक्लूजन, ये हमारा पूरा फॉर्मेट होता है। I hope आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी नीचे मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताना। अगर सही लगी है दोस्त तो सभी जगह इस वीडियो को शेयर करना। मॉडर्न पॉलिटिकल फिलोसफी के हमारे नोट्स आ चुके हैं हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में, आप उस नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्त, मार्केट में भी वो आ चुके हैं। मैं आपको डायरेक्टली जो बाई करने का लिंक दे दिया नीचे, आप वहाँ से जाइए, आप उसको परचेज कर लीजिए। बहुत बेस्ट नोट्स है दोस्त, आपको टेन ईयर कोई भी बुक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मेरे वर्ड समझ में आपको आते हैं तो नोट्स इनफ है। इस वीडियो को सभी जगह शेयर कीजिए, उसी नोट्स में से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे, ये गारंटी मेरी है। चलिए दोस्तों, कैसे लगी वीडियो कमेंट में जरूर बताइए, लाइक कीजिए और चैनल को दोस्तों अभी के जस्ट अभी सब्सक्राइब कीजिए अगर आप चैनल पर नए हो, ऐसे वीडियोस आपसे छूट ना जाए। मैं मिलूंगा दोस्त आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत।